Guys, I am Bhagyashree, welcome to cook with shagun. तो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं capsicum और प्याज की sabji. तो ये ग्रेवी वाली capsicum की sabji आप एक बार बनाओगे तो सारे उंगलियां चाटते रह जाओगे। तो प्लीज़ घर पे एक बार ज़रूर इसे ट्राई करना और ये बिल्कुल इजी है, ये दस मिनट में ही बन जाती है। तो प्लीज़ एक बार ज़रूर ट्राई करिए और इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, मेरी चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी ये ग्रेवी वाली capsicum और प्याज की sabji. आप देख रहे हो ये लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन है, उसको प्रेस करिए और जो ये घंटे का बटन है उसको प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिए। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको क्या करना है, एक कढ़ाई लेनी है और उसमें मैंने यहाँ पे चार बड़े चम्मच तेल लिया है। आप तेल की जगह पे बटर भी यूज़ कर सकते हो। तो हमें अच्छी तरह से तेल को गर्म होने देना है। तो बस यहाँ पे मैंने ढाई सौ ग्राम ग्रीन capsicum लिए हैं, हरे वाले, और उसको मैंने स्क्वायर पीस में कट कर लिया है। तो हम तेल हमारा गर्म हो चुका है तो हम वो डाल देंगे। उसके साथ साथ मैंने यहाँ पे प्याज ली है, प्याज भी मैंने आधा कप ली थी और उसको भी मैंने स्क्वायर पीस में कट कर लिया है। तो बस हम यहाँ पे गैस की आंच क्या करेंगे, मीडियम कर लेंगे और इन दोनों को हम चार से पाँच मिनट के लिए कुक होने देंगे। उसको हमें पूरा नहीं पकाना है, हाफ ही हमें इसको पकाना है। तो चलिए इसको हम पकने देते हैं। तो दूसरी तरफ यहाँ पे मैंने क्या किया, एक मिक्सिंग जार लिया है और उसमें मैंने आधा कप प्याज ली है। ये प्याज है मैंने रफली चॉप कर ली है क्योंकि हमें इसे पीसना है। और यहाँ पे एक बड़ा कप मैंने यहाँ पे टोमेटो लिए है। ये मीडियम साइज़ के दो टोमेटो है, ये बहुत ज़्यादा खट्टे भी नहीं है। और यहाँ पे एक बड़ी चम्मच मैंने काजू डाला है और दो बड़े चम्मच मैंने यहाँ पे मगजतरी के बीज डाले हैं। और यहाँ पे चार पाँच टेबल स्पून मैं यहाँ पे पानी डाल के उसको अच्छी तरह से पीस लूँगी। एकदम फाइन प्यूरी हमें तैयार करना है। तो यहाँ पे मैं उसको पीस लूँगी। तो आप देख सकते हो अच्छी तरह से ये पीस चुका है। आपको ऐसा लगे कि थोड़ा पानी डालने की ज़रूरत तो एक दो चम्मच और डाल दीजिए। तो यहाँ पे हमारी जो प्याज है और शिमला मिर्च दोनों फ्राई हो चुकी है अच्छी तरह से। तो हम अब इसे क्या करेंगे, तेल में से निकाल देंगे। आप देख सकते हो इसको और पकाया नहीं है मैंने, जस्ट फ्राई किया है, उसमें से थोड़ा सा कच्चापन निकल जाए बस। तो बस इसी तरह से हम पूरा सा इसको निकाल देंगे और एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे।
उसी तेल में हम क्या करेंगे, यहाँ पे मैं ज़ीरा डालूंगी। एक छोटी चम्मच मैंने ज़ीरा डाला है और यहाँ पे एक प्याज का टुकड़ा रह चुका था तो मैं उसको निकाल रही हूँ। उसके बाद यहाँ पे मैंने एक चौथाई चम्मच हींग डाला है। आप चाहो तो इसमें राई भी एक छोटी चम्मच डाल सकते हो। तो बस हमारा अच्छी तरह से जीरा भून चुका है। तो यहाँ पे मैंने दो बे लीव्स लिए हैं, यानी तेज पत्ते लिए हैं और एक दालचीनी का टुकड़ा लिया है। उसके साथ साथ मैंने काली इलायची ली है और जो ग्रीन वाली इलायची है वो भी लिया है। और यहाँ पे मैंने स्टार एनिस भी एक लिया है। तो हम इन सबको डाल देंगे तेल में और थोड़ा सा उसको थर्टी फोर्टी सेकंड तक उसको भुनेंगे। तो यहाँ पे हमने जो प्याज और टमाटो का जो प्यूरी तैयार किया था वो हम यहाँ पे डाल देंगे और उसको एक मिक्स दे देंगे। उसको उसको अच्छी तरह से हम मिला देंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें हमारा जो आ, मसाला है वो हम सब इसमें डाल देंगे। उसके बाद हम इसको अच्छी तरह से पकाएंगे। हमें इसे अभी तो मीडियम फ्लेम पे ही हमें इसे पकाना है। तो यहाँ पे मसाले में मैंने डाला है आधी चम्मच, यहाँ पे मैंने आधी छोटी चम्मच मैंने डाला है हल्दी पाउडर और एक बड़ी चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च डाला है, जिससे कलर भी बहुत ही अच्छा आएगा। और यहाँ पे एक छोटी चम्मच मैंने नमक डाला है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी नमक डाल सकते हो। तो यहाँ पे एक बड़ा चम्मच मैंने धनिया पाउडर लिया है। इन सबको मिक्स कर लेना है। उसके बाद हम इसको क्या करेंगे, चार पाँच मिनट के लिए उसको पकने देंगे ढक्कन ढकने के बाद। पाँच मिनट के बाद आप से देख सकते हो कि यहाँ पे उसके ऊपर तेल किनारे से छूट चुका है। तो इसका मतलब ये है कि जो हमारी ये मसाला है यानी प्यूरी एकदम कम्प्लीटली कुक हो चुकी है। तो अच्छी तरह से एक बार इसको हम मिक्स दे देंगे। अब उसके बाद हम क्या डालेंगे, हमारे जो प्याज और शिमला मिर्च हमने फ्राई किए थे वो हम इसमें ऐड कर देंगे, डाल देंगे। आप चाहो तो यहाँ पे अकेले capsicum से भी ये सब्ज़ी बना सकते हो और वो भी टेस्ट में बहुत ही बेहतरीन लगती है। तो गाइस यहाँ पे मैंने क्या किया है, इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। इससे क्या होगा कि जो capsicum है वो हमारा जो मसाला ग्रेवी है वो थोड़ा सा एब्जॉर्ब करेगा, तो इसका टेस्ट और भी बेहतरीन बनेगा। तो यहाँ पे हमारी जो ग्रेवी है हमें थोड़ी गाढ़ी लग रही है, तो हम थोड़ा इसमें से क्या करेंगे, पानी डालेंगे, ऐड करेंगे।
आप अपने हिसाब से थोड़ी पतली या गाढ़ी ग्रेवी भी बना सकते हो। तो यहाँ पे मैंने वन थर्ड कप यानी एक तिहाई कप पानी डाला है और उसको अच्छी तरह से एक बार मिला लूँगी। और ढक्कन ढकने के बाद उसको मैं फिर से दो तीन मिनट के लिए उसको मीडियम फ्लेम पे ही पकाऊंगी। इससे क्या होगा कि जो हमारी सब्ज़ी है उसकी जो थिकनेस है, उसकी जो कंसिस्टेंसी है वो एकदम परफेक्ट बन जाएगी। तो यहाँ पे मैंने एक छोटी चम्मच शक्कर डाली है जो सब्जी को बैलेंस देगा खटास और मिठास का। तो उसको मिला दूंगी मैं अच्छी तरह से। उसके बाद मैंने ढक्कन ढक के उसको दो तीन मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ दिया है। हम यहाँ पे गैस की आंच मीडियम ही रखेंगे, तो उसको दो या तीन मिनट तक हम पकाएंगे। तो दो मिनट के बाद हमारा जो प्याज और शिमला मिर्च है वो अच्छी तरह से ग्रेवी में घुल चुका है और तेल भी छूटने लगा है। तो एक बार हम इसको फिर से मिक्स दे देंगे। यहाँ पे हमारी सब्ज़ी एकदम परफेक्ट कुक होके तैयार हो चुकी है, हमें इसको और नहीं पकाना है। तो अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, एक मसाला डालेंगे। तो यहाँ आधी बड़ी चम्मच मैंने यहाँ पे किचन किंग मसाला डाला है जो सब्ज़ी को और भी टेस्टी बनाएगा। तो यहाँ पे मैंने आधी बड़ी चम्मच किचन किंग मसाला डाल दिया है और एक बड़ी चम्मच यहाँ पे मैंने जो कसूरी मेथी आती है वो डाली है। तो उसको मैंने हाथों की मदद से ऐसे क्रश कर लिया है। उसके बाद हम यहाँ पे इसको डाल देंगे और अच्छी तरह से फिर से हम ये मसाला और कसूरी मेथी को सब्ज़ी में मिक्स कर तो बस मसाला यहाँ पे हमने मिक्स कर दिया है इसमें। तो उसको ढक्कन ढकने के बाद मैं एक से दो मिनट के लिए उसको ऐसे ही पकने दूंगी। तो बस हमारा एक मिनट के बाद हमारी सब्ज़ी एकदम परफेक्टली कुक हो चुकी है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इस स्टेज पे गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे। और बस यहाँ पे आप चाहो तो इसको नान, पराठा और बटर रोटी के साथ भी सर्व कर सकते हो। अगर आप राइस लवर हो तो आप इसको ज़ीरा राइस के साथ सर्व करना, ये बहुत ही यमी लगती है। तो गाइस, वीडियो देखने के लिए thank you so much. और आपको ये वीडियो, ये सब्ज़ी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए, अपने फैमिली और फ्रेंड ग्रुप में उसको शेयर करिए और हाँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। Thank you for watching.